सरकार तो जनता के हित में कई योजनाओं को लागू करती है मगर उन्य योजनाओं को धरातल पुरतरने में कई वर्ष लग जाते हैं जिस कारण लोग मूल भूत सुविधाएं या यूं कहें कि अपने अधिकारों से वंचित रह जाते हैं और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारे यहां ना तो जन प्रतिनिद्यों को और ना ही सरकारी महकमों को ही विकास के कारियों में दिल लगता है इन्हें तो बस अपनी जेब भड़ने से मतलब है इन सब के बीच आम जनता बेबस और लाचार बनी रहती है ऐसा ही कुछ हाल है मनिहारी प्रखंड के दिलारपूर के लोगों का यहां हरी चौक से महियरपूर रेलवे स्टेशन तक जाने वाली मुख्य सरक जरजर है आपको बता दी कि यह वही सरक है जिसका प्रधान मत्री गरामेण सरक योजना के तहत साल भर पूर मुख्यमति निदेश कुमार ने वर्चल तरीके से शिलान्यास किया था मगर सरक निर्माण की प्रक्रिया काफी धीमी होने के कारण 4 किलोमिटर की यह सरक अब तक पूरी नहीं हो पाई है इस मामले में कटिहार जदियों के दलित प्रकोष्ट जिला ध्यक्ष कुंदन कुमार पासवान ने बताया कि जर्जा सरक होने के कारण बरसात की दिनों में लोगों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ता है लोग समवेदक और विभागी अधिकारियों की उदासींता को लेकर आक्रोशित हैं मगर समवेदक और विभाग इससे बेपरवा है उन्होंने कहा कि समवेदक या विभागी अधिकारी द्वारा बरती चार ही लापरवाही को गंभीरता से लिया जाएगा अज़ पर दोड़ा है यह जो रोड है दिलारपूर से महीहारपूर तक का है एक साल हो गया इनका उद्गाटन होने से मान्या बिदायक मोदे कठ्यार के दुआरा किया गया था उद्गाटन लेकिन आज तक बन नहीं पाया ए रोड कुछ काम हुआ है चौक के पास कुछ हलका काम हुआ है उसके बाद आज तक बना नहीं रोड है जनता को काफी प्रिशानी है काफी समस्या है इस रोड से वहीं स्थानिय मनिरूल राजेश कुमार रामनायन मुर्मो ने विभागी अधिकारी पर पैसे गमन करने के नियत से काम में देरी करने का आरोब लगाया हम लोग का समस्या बहुत गंभीर है गंभीर यह है कि पूरा रोड खराब है और रोड का देखभाल भी करने वाला कोई ने है हम लोग तो ही सोचते हैं कि बन जाये तो बहुत पुलिकली ऐसे विस्ता हो पहता हम लो गभीर यह दो को निकलने के लिए एक सांकडिया साफ मुक्यासाफ फिसमेह भी साकर पानि भार करकर ठेल फिलार के दिया विभागी अधिकारियों और समवेदकों को इन लोगों की परेशानियों को समझना चाहिए और तैसमर पर अपने कारियों को पूरा करना चाहिए ताकि इन ग्रामिनों का जीवन याबन आसानी से हो पाए ताजीम हुसेंड टाइम्स न्यूज मनिहारी